हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का all time toppers पर एक और नए लेटेस्ट वीडियो के साथ। reet level 1 2023 counseling के समय कौन से दस्तावेज आपको तैयार करने व कौन से दस्तावेज आपको अपने साथ counseling के लिए लेकर जाने हैं, कंप्लीट जानकारी आपको वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो को कंप्लीट देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको आने वाले हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो जैसा कि साथियों आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो आपकी counseling होने वाली है वो 20 सितंबर से लेकर 22 सितंबर तक होने वाली है। तीन दिनों तक आपकी counseling चलने वाली है। तो ऐसे में अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि counseling के लिए आपको कौन-कौन से अलग से दस्तावेज अपने साथ ले जाने, कौन सा नया दस्तावेज आपको तैयार करवाना है। तो मैं आप सभी साथियों को बता देना चाहता हूँ, police verification और स्वास्थ्य प्रमाण पत्र, इन दो की आवश्यकता आपको ज्वाइनिंग के समय पड़ने वाली है। अभी फ़िलहाल साथियों counseling के समय आपको इनकी आवश्यकता नहीं पड़ने वाली, ठीक है। यहाँ पर जो आपको अपने डॉक्यूमेंट ले जाने counseling के लिए, जो आपने जिला स्तर पर जब आपका दस्तावेज सत्यापन हुआ था और दस्तावेज सत्यापन के समय जो भी दस्तावेज आपने चेकलिस्ट के साथ लगाए थे, वो सभी दस्तावेज आपको मूल दस्तावेज लेकर आपको जाने कि आपके जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हैं वो सारे के सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको अपने साथ लेकर जाने, जितने भी आपने साथियों दस्तावेज सत्यापन के समय लगाए थे। इसके अलावा आपको यहाँ पर अलग से कोई डॉक्यूमेंट एक्स्ट्रा नहीं ले जाना है और ना ही कोई डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर नया बनवाना है। यहाँ पर जो नया डॉक्यूमेंट बनेगा साथियों, एक तो यहाँ पर जो विधवा कैटेगरी की महिलाएं हैं, विडो कैटेगरी की जो महिलाएं, उन महिलाओं के लिए बनने वाला है और यहाँ पर उन महिलाओं के लिए एक शपथ पत्र बनने वाला है। और शपथ पत्र साथियों किस दिनांक का बनेगा, ये बनेगा कि आज दिनांक तक, यानी कि जिस दिन साथियों आपका जिला अलॉटमेंट आपका जारी किया गया था, यानी कि 10 सितंबर को आपका जिला अलॉटमेंट जारी किया गया था, 10 सितंबर तक का आपको शपथ पत्र तैयार करवाना है। और इस शपथ पत्र में आपको क्या लिखवाना है, इसमें आपको एक आपका विशेष ध्यान रखना है कि आपका जो मेरिट क्रमांक है ना, जो मेरिट नंबर है, वो मेरिट नंबर साथियों आपको इसमें लिखवाना है। और इस तरीके से इसको तैयार करवाना है कि इस दिनांक तक, यानी जैसे 10 सितंबर 2023 तक मैंने विवाह नहीं किया ना, ठीक है, विवाह नहीं किया है और अभी भी मैं विधवा कैटेगरी में हूँ और ये मेरा चयन बोर्ड की मेरिट के अनुसार ये मेरा मेरिट क्रमांक है। इस तरीके से आपको ये तैयार करवाना है। एक तो यहाँ पर विधवा महिलाओं के लिए और साथ में इनको साथियों पति की मृत्यु का प्रमाण पत्र भी यहाँ पर प्रस्तुत करना है। इसके अलावा जो नेक्स्ट डॉक्यूमेंट बनवाना है वो परित्यक्ता महिलाएं, जो डिवोर्स महिलाएं, इन महिलाओं को बनवाना है। इन महिलाओं को भी साथियों इसी तरीके से बनवाना है, चयन बोर्ड की जो मेरिट क्रमांक है उस मेरिट क्रमांक के अनुसार, और वही 10 सितंबर का इनका बनने वाला है। और यहाँ पर इनको विवाह विच्छेदन संबंधित डिग्री की प्रति यहाँ पर इनको साथ में लगानी है। इसके अलावा तीसरा जो नया डॉक्यूमेंट बनेगा वो एकल महिला, जो अविवाहित महिलाएं, उनके लिए बनने वाला है। अविवाहित होने का शपथ पत्र इनको प्रस्तुत करना है चयन बोर्ड की मेरिट क्रमांक के क्रम में। इसके अलावा साथियों यहाँ पर और किसी भी अभ्यर्थी को किसी भी प्रकार का यहाँ पर कोई दस्तावेज तैयार नहीं करवाना है, केवल और केवल इन्हीं को यहाँ पर दस्तावेज, यहाँ पर तीन जो कैटेगरी मैंने बताई थी, विडो महिलाएं, डिवोर्स महिलाएं व अविवाहित महिलाएं, इनको अलग से शपथ पत्र तैयार करवाना है। बाकी इसके अलावा किसी भी प्रकार का आपको नया शपथ पत्र आपको नहीं बनवाना है। ये दस्तावेज आपको counseling के समय आवश्यक है। फिर भी आपका कोई डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, आपके सभी सवालों का जवाब आपका दिया जाएगा। हर प्रकार के रेगुलर अपडेट आपको अपने Telegram channel all time toppers पर मिलती रहेगी। ज्वाइनिंग के लिए साथियों मैं आपको एक अलग से वीडियो डाल दूंगा कि ज्वाइनिंग के समय कौन कौन से दस्तावेज आपको तैयार करवाने हैं, शपथ पत्र जो स्टाम्प पर बनेंगे वो कौन से बनेंगे और सिंपल जो शपथ पत्र बनेंगे आपके वो कौन से बनेंगे, इसका भी मैं आपको अलग से एक वीडियो डाल दूंगा। वो वीडियो साथियों आपको एक दो दिन के अंदर अंदर आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं साथियों जल्दी नेक्स्ट अपडेट के साथ। जय हिंद।